नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर स्वाति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम बात करेंगे टिनिटस के बारे में। ये एक ईयर की कंडीशन है और इसकी मेडिसिन मैं आपको बताऊंगी जो ये अभी Reckeweg कंपनी ने Tinnitus Drops लॉन्च की है R one nine one के नाम से। तो आ, पहले मैं आपको बताऊंगी कि टिनिटस होता क्या है और इस मेडिसिन, ये मेडिसिन इस पर कैसे काम करती है, इसका क्या Composition है। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले जान लेते हैं कि टिनिटस होता क्या है। टिनिटस होता है जब कान में आपको आवाज़ें आती हैं, Ringing साउंड आती हैं, जैसे घंटी की आवाज़ आ सकती है, जैसे मक्खी भिन भिन आ रही है, Buzzing साउंड करके Buzzing साउंड आ सकती है, या फिर Humming साउंड करके ऐसी आवाज़ें आ सकती हैं। ऐसी कई तरीके की आवाज़ें होती हैं वो आपको सुनाई दे सकती हैं। उसको नॉइजेज जो हैं उसको हम टिनिटस कहते हैं। ये आवाज़ें मतलब जिसको कंडीशन, ये प्रॉब्लम है उसी को सुनाई देती हैं, ये नहीं कि सामने या बाहर सुनाई देती हैं। ये नॉइजेज कई बार बिल्कुल आ, मतलब माइल्ड होता है प्रॉब्लम, उसको इतनी दिक्कत नहीं होती, लेकिन कई बार इतनी लाउड होती हैं कि उसको एंग्जाइटी हो जाती है, उसको बाहर वाले की बात समझ में नहीं आती, फिजिकल एक्टिविटी करने में प्रॉब्लम होती है, कंसंट्रेशन लेवल जो है वो रिड्यूस हो जाता है। तो टिनिटस के ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हैं। अब ये होता किस वजह से है? ये टिनिटस जो है कई दूसरे हेल्थ इश्यूज के साथ आपको ये सिम्टम देखने के लिए मिल जाएगा। जो हेल्थ कंडीशंस होती हैं कई, उनके साथ ये सिम्टम्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसका कोई पर्टिकुलर कॉज ऐसा देखा नहीं गया है, लेकिन काफ़ी हेल्थ कंडीशन के साथ ये देखने के लिए मिल जाता है। तो हम कुछ कॉमन हेल्थ कंडीशन डिस्कस कर लेते हैं। जैसे अगर आपको हेयर लॉस की प्रॉब्लम है, मतलब आपको सुनाई नहीं देता है, हल्का सुनाई देता है, या आपको हेड या नेक इंजरी हुई है, inner ear में कुछ इन्फेक्शन हो गया है वैक्स की वजह से, या कुछ भी इन्फेक्शन हो गया है, ये मेनियस डिजीज़ में बहुत ही कॉमन सिम्टम है। यूस्टेशियन ट्यूब का डिसफंक्शन हो गया है, अगर आपके inner ear में कुछ मसल स्पैज्म की प्रॉब्लम हो गई, डिसफंक्शन हो गया है, तो इस वजह से भी आपको टिनिटस की प्रॉब्लम हो सकती है, या और भी कंडीशंस होती हैं जिसमें आपको टिनिटस की प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाएगी। अब बेसिक इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं? पहले तो आप फिजिकल एक्टिविटी, आपकी वर्क लाइफ, फैमिली लाइफ थोड़ी सी प्रॉब्लम देती है, जैसे क्योंकि सामने वाला क्या बोल रहा है, क्या बता रहा है, आप सही से सुन नहीं पाते हैं, क्योंकि हमेशा आपके कान में एक आवाज़ बनी रहती है, आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हैं बहुत ज़्यादा, इस वजह से आपको एंग्जाइटी हो सकती है, चिड़चिड़ाहट हो सकती है, कई लोगों को डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, इसकी वजह से आपको बहुत थकावट भी लग सकती है, कईयों को स्लीपिंग डिसऑर्डर हो जाता है और कईयों को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी हो जाता है इसकी वजह से।
अब इसको हम प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं? प्रिवेंशन के लिए जैसे आजकल हम हमेशा ईयरफोन्स लगा के रखते हैं कान में, तो हमें उसका यूज़ कम से कम करना चाहिए क्योंकि ये लॉन्ग रन में इसकी टिनिटस की प्रॉब्लम कर सकता है। अगर आप ऐसी जगह कहीं काम करते हैं जहाँ पे हैवी मशीनरी है या बहुत ज़्यादा लाउड नॉइस होती है, हमेशा शोर मचता रहता है, तो वहाँ पे आपको hearing ear hearing protection gadgets आते हैं, वो यूज़ करने चाहिए। दूसरा, हमेशा आप अगर टीवी या फिर मोबाइल या फिर लैपटॉप जो भी है बहुत लाउड वॉल्यूम पे अगर देखते हैं तो उसको आप थोड़ा सा कंट्रोल करें, उसको धीरे देखा करें। उसके बाद हार्ट की कुछ प्रॉब्लम है या हमेशा नहीं भी है तो कार्डियोवास्कुलर हेल्थ पे आपको काफ़ी ध्यान देना चाहिए, हेल्थ हेल्दी खाना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए। अगर आप अल्कोहल लेते हैं, कैफीन इंटेक बहुत है, निकोटिन इंटेक बहुत ज़्यादा है, तो उसको थोड़ा सा कट डाउन करना चाहिए हमें। तो ये एक जनरल थीम थी आपकी टिनिटस के बारे में। अब मैं आपसे डिस्कस करूंगी कि उसमें क्या मेडिसिन यूज़ होती है। जो ये Reckeweg की R one nine one drops हैं, ये बहुत ही अच्छी ड्रॉप्स हैं क्योंकि इसमें जो दो मेडिसिन हैं वो आपके ईयर इन्फेक्शन और टिनिटस पे बहुत अच्छा काम करती हैं। सबसे पहली जो मेडिसिन है इसके अंदर वो है Phosphorus और दूसरी मेडिसिन जो है वो है Chininum सल्फ। तो अब मैं आपको बताऊंगी Phosphorus कैसे आपके टिनिटस पे वर्क करती है। पहली जो है Phosphorus, अगर आपको हियरिंग डिफ़िकल्टी है या हियरिंग लॉस हो रहा है तो उस पर बहुत अच्छा काम करती है। अगर जैसे आप कुछ भी सामने वाला कुछ भी बोलता है या आपके कान में हमेशा आवाज़ इको होती है, मतलब आपको वो दो दो बार सुनाई देती है, अगर ऐसी कंडीशन है तो भी Phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। और हियरिंग की डलनेस होती जा रही है बहुत ज़्यादा, स्पेशली अगर आपको फीवर हुआ था टाइफाइड उसके बाद, तो Phosphorus बहुत अच्छी मेडिसिन है। दूसरी मेडिसिन है Chininum सल्फ, जो कि मीनियर्स डिजीज़ के लिए और टिनिटस के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है होम्योपैथी में। अगर आपको Ringing नॉइज़ आ रही है, Buzzing साउंड आ रही है, रोरिंग साउंड आ रही है आ, कानों में, तो ये बहुत अच्छा वर्क करेगी। स्पेशली अगर Ringing और Buzzing साउंड आपको लेफ्ट साइड में आ रही है तो ये काफ़ी इफेक्टिव है। ये वैसे भी, लेकिन अगर जनरल टिनिटस है, अगर दोनों साइड है तो भी बहुत अच्छा काम करती है। साथ में अगर आपको वर्टाइगो भी रहता है इसके, क्योंकि अगर आपको मीनियर्स डिजीज़ है उसके अंदर वर्टाइगो और टिनिटस आपको प्रॉब्लम रहती ही रहती है, तो भी ये बहुत अच्छा काम करती है। उसके बाद ये वर्टाइगो में हियरिंग लॉस अगर हो गया है और कानों में भारीपन है तो ये काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं, ये दो दो मेडिसिन कवर करती हैं और ये बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है मीनियर्स डिजीज़ के लिए, टिनिटस के लिए, हियरिंग लॉस के लिए, या फिर ईयर में आपको अगर कोई आवाज़ें आ रही हैं, नॉइजेज आ रही हैं, उसकी वजह उसके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है।
इसको लेना कैसे है? इसकी टेन टू फिफ्टीन ड्रॉप्स लेनी है दिन में तीन से चार बारी। आधे कप पानी में लीजिए, दिन में तीन से चार बारी। ये जो मेडिसिन है वो ट्वेंटी टू एम एल की पैक में आती है और इसकी एम आर पी जो है वो है टू एटी फाइव रुपीज़। तो ये किसी भी स्टोर से मिल जाएगी या फिर ऑनलाइन भी मिल जाएगी। अगर आपको टिनिटस की प्रॉब्लम है, आप ये मेडिसिन ज़रूर लें। आपको अगर बहुत क्रॉनिक है, बहुत टाइम से है, तो एकदम तो नहीं सही होगा, लेकिन धीरे धीरे आपके जो सिम्टम्स हैं वो आपको रिड्यूस होते ज़रूर दिखेंगे। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया।